हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो मैं आज आप लोग के लिए Brightcom Group पे ये वीडियो बना रहा हूँ, जिसमें मैं Brightcom Group का पूरा Business Model आप लोगों को बताने की कोशिश करूँगा, ठीक है। हालाँकि बहुत से मेरे व्यूवर्स हैं जिनको ऑलरेडी बहुत ज़्यादा जो इस स्टॉक में इन्वॉल्व है उनको काफ़ी नॉलेज है इस स्टॉक के बारे में, इस कंपनी के बारे में। पर चलिए, बहुत से ऐसे भी व्यूवर्स हैं जिनको Business Model में क्या चीज़ें हो रही हैं और किस तरीके से आगे का फ्यूचर हो सकता है, उन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में समझाने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलिए ये वीडियो में देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें मैं कवर कर रहा हूँ और क्यों मुझे लगता है कि अभी operator का गेम बहुत ज़्यादा चल रहा है, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं, उससे पहले एक disclaimer. This video is only for knowledge and educational purpose. Stock market investment all risk. तो कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी फाइनेंशियल एडवाइस सलाह लीजिए, अपनी खुद की रिसर्च कीजिए और उसके बाद ही कोई इन्वेस्ट कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स देखिए, तो Brightcom Group के बारे में पहले तो मैं यहाँ पे एक बात आप लोगों से कहना चाहूँगा कि फ्रेंड्स ये जो वीडियो है ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब आपको ये चीज़ बिल्कुल फॉलो करनी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो आप लोगों को मेरा ओपिनियन सुनने के बाद अगर आप लोगों को चीज़ें लगे ठीक, तो उसके हिसाब से आपको जैसा ठीक लगे आप अपने फाइनेंशियल एडवाइस सलाह लेके कोई भी इसमें आगे का डिसीजन लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए तो वीडियो शुरू करते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए Brightcom Group के बारे में पहले हम लोग थोड़ा जानते हैं कि क्या इसका बैकग्राउंड है, ठीक है, कहाँ से कंपनी आई, क्या चीज़ें हुई, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, तो सबसे पहले जो बैकग्राउंड वो ये है कि इसके शुरू में दो फाउंडर्स थे इनिशियली, वो थे श्री सुरेश रेड्डी जी, जो कि चेयरमैन एंड सीईओ हैं अभी। उन्होंने बीटेक किया था आईआईटी खड़गपुर से मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, और उसके बाद फिर उन्होंने एमएस किया, ठीक है, कहाँ, आयोवा स्टेट यूनिवर्सिटी। और उसके पहले वो कहाँ काम करते थे, वो काम करते थे कैटरपिलर, शेरिसलर, पैकबेल, चार्ल्स श्वाब, ये सब बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, तो अच्छे खासे नाम है, ठीक है। तो इनकी जो एजुकेशनल बैकग्राउंड सुरेश रेड्डी जी का ये है, बीटेक किया है उन्होंने आईआईटी खड़गपुर से और उसके बाद एमएस किया है, ठीक है। उसके बाद जो दूसरे फाउंडर थे, दूसरे फाउंडर हैं वो हैं विजय कंचरला जी, जो चीफ इनोवेशन ऑफिसर के रूप में अभी इसमें है Brightcom Group में। इन्होंने बीटेक किया था जवाहरलाल नेहरू टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी हैदराबाद से, और फिर एमएस किया इन्होंने कंप्यूटर साइंस में, ठीक है, from the university of Louisville, ये यूएस में है, ठीक है। और इससे पहले, इस कंपनी में आने से पहले ये काम कर चुके हैं हैवलेट पैकयार्ड और पैसिफिक बेल, बड़ी बड़ी कंपनियों के नाम है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले जब इसको Brightcom Group के का फाउंडेशन हुआ, जब पहली नींव रखी गई, उस समय nineteen ninety nineteen ninety nine में पहले इन्होंने U S A greetings dot com के नाम से इसको रखा। फिर उसके बाद 2000 में इन्होंने इसका नाम बदल के रख दिया वाइब्रेंट टेक्नोलॉजीज़, ठीक है।
अब उसके बाद देखिए मई 2008 में क्या हुआ, वाइब्रेंट टेक्नोलॉजीज़ जो जितने भी इन्होंने उस समय जो एक्वायर्ड की थी कंपनी, ठीक है, जैसे ओरिडियन, एड डायनामिक्स, मीडियोस वन, वोलो एमपी, इन सबको उन्होंने नाम इसको इंटीग्रेट किया, एक साथ मिला लिया और उसके बाद जो कंपनी का नाम है वो बदल के इन्होंने रख दिया वाइब्रेंट डिजिटल। अब देखिए वाइब्रेंट डिजिटल ने उसके बाद 2009 में जो कंपनी एक्वायर की वो था ड्रीम एड, और ये था leading ad network with strong regional presence in Latin America में बहुत इसका स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस था, उस कंपनी को इसने एक्वायर किया। और उसके बाद फिर ये मोबाइल मार्केटिंग सर्विस में एंटर किया और पार्टनर किया लाइव वाना और लेप्टन सॉफ्टवेयर के साथ, ठीक है। और उसके बाद फिर फरवरी 2010 में वाइब्रेंट डिजिटल ने लॉन्च किया लोकल सर्च प्लेटफॉर्म। एक लोकल सर्च प्लेटफॉर्म था जो सर्च इंजन होता है जैसे गूगल वगैरह हो गया उस तरह का, जो लोकल लेवल पे किया वो था वाइब्रेंट रीच, ठीक है। फिर अगस्त 2010 में वाइब्रेंट डिजिटल ने बाय किया लाइकॉस को, इंटरनेट कंपनी लाइकॉस को 36 मिलियन डॉलर्स में, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या हुआ, उसके बाद 2016 में वाइब्रेंट मीडिया एक्विजिशन फाइल्ड, इस पे फाइल्ड किया गया bankruptcy protection in relation to 36.6 million dollar loss connected with the acquisition of Lycos search engine था। देखिए वो क्या हुआ, सर्च इंजन था तो इसके साथ बहुत बड़े-बड़े दिग्गज इसके साथ कंपटीशन में थे, तो वहाँ पे ये उतनी चली नहीं और उसके बाद ये बैंक्रप्सी हो गई यहाँ पे लाइकोस सर्च इंजन का 36.6 मिलियन डॉलर का लॉस, ठीक है, ये जितना में उन्होंने एक्वायर किया था। तो उसी चीज़ की एक यहाँ पे इशू डिस्प्यूट चल रहा था। अब ये देखिए, ये मई 2018 की बात है, वाइब्रेंट ने अपना नाम चेंज किया फिर और उसके बाद इन्होंने नाम रख लिया ब्राइटकॉम। और दिसंबर 2021 में, जो कि अभी हाल फिलहाल की बात है, ब्राइटकॉम ने एक्वायर किया मीडिया मिंट। ये जो कंपनी जिसके बारे में मैंने आपको हाल फिलहाल के वीडियो में बताया कि जिसमें काफ़ी सारी इसके बड़े-बड़े कस्टमर हैं, नेटफ्लिक्स वगैरह, ठीक है, बड़े-बड़े नाम। तो ये देखिए इसमें कुछ एक्विजिशन का डिटेल है कि एल जी एस कंपनी जिसको एक्वायर किया अगस्त 2011 में, उस जहाँ कहाँ ऑपरेट करती है, इंडिया, यूरोप, यूएसए में। मैक्स इंटरैक्टिव अगस्त 2009 में किया था, ऑस्ट्रेलिया में ऑपरेट करती है। ड्रीम एट मई 2009 में इसको किया था एक्वायर अर्जेंटीना में। ओरिडियन जनवरी 2008 इसराइल और यूरोप में ये ऑपरेट करती है। एड डायनामिक्स फरवरी 2007 यूएसए में ऑपरेट करती है। वोलो एमपी अप्रैल 2007 सर्बिया यूएसए में ये करती है ऑपरेट। मीडियोस वन नवंबर 2006 यूएसए में ऑपरेट करती है। और मीडिया मिंट जो भी है इसके अलावा ये दिसंबर 2021 में जिसको अभी इन लोगों ने एक्वायर किया है, ठीक है। चलिए आगे और चीज़ें देखते हैं। अब देखिए कुछ Brightcom Group का जैसे हमने बैकग्राउंड देख लिया, अब इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। तो देखिए ये हेडक्वार्टर जो है वो है इसका हैदराबाद में, जैसा हम सभी जानते हैं। और इसके और जो ऑफिस हैं वो है US, Argentina, Brazil, Chile, Uruguay, Mexico, UK, France, Germany, Sweden, Ukraine, Serbia, Israel, China, India, Australia and with representatives और पार्टनर है पोलैंड एंड इटली में। क्योंकि देखिए एडटेक कंपनी है तो इनको पूरे वर्ल्ड में फैले हुए हैं, 25 कंट्री, छब्बीस, पच्चीस कंट्री में ये पूरे फैले हुए हैं, ठीक है, जहाँ से ये अपना सारा एडटेक का बिजनेस देखते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़, इसमें श्री, श्री पेशवा, पेशवा आचार्य जी जुड़े, अब जो कि प्रेसिडेंट हैं अभी Brightcom Group के, इनके बारे में भी थोड़ा हम जान लेते हैं। ये अल-, अलमनाई थे कहाँ, IT Kharagpur और आईआईएम कोलकाता, वहाँ से इनका है सारा डिग्री। यहाँ देखिए experience of 29 years in FMCG, retail, telecom, e commerce, hospitality और एजुकेशन डोमेन्स। तो काफ़ी डाइवर्सिफाइड रहा है इनका पोर्टफोलियो, रिटेल, टेली, इतने सारे सेक्टर्स में इन, इनका एक्सपीरियंस रहा है, ठीक है। और लीडरशिप रोल कैसे कैसे ब्रांड के साथ रहा है, P N G, Reckitt, Pepsi, Dabur, Reliance retail, Globecomm, Sterling holidays और जो sum of the branch launched और रीलॉन्च्ड बिल्ड बाय हिम, वो देखिए कौन कौन से, Reliance digital, Hutch, Ariel, Dettol, Promise, Harpic, Mortein, ये सब नाम देखिए, ये सब कैसे कैसे नाम है। तो देखिए पेशवा आचार्य जी मतलब, अ, इतने दिग्गज हैं ये, और इसके बाद अगर ये किसी कंपनी को ज्वाइन करेंगे और वहाँ पे अगर किसी थर्ड पर्सन को, बाहर वाले जिसको ज़्यादा नॉलेज नहीं है, हम लोग जैसे अगर स्मॉल investor जैसे हो गए, हम लोग को बनता ही नहीं जिसका पोर्टफोलियो इतना ज़्यादा है उसके बारे में कुछ, अ, कमेंट्स करना बिना किसी प्रूफ के, ठीक है। तो ये बहुत बड़े आदमी हैं, इन्होंने बहुत अच्छा इनका एक्सपीरियंस है, अगर यहाँ देख के जो साफ-साफ दिख रहा है, ठीक है। श्री सतीश छेती जी, ठीक है। तो मैं क्यों कहता हूँ कि operator इस तरह की चीज़ें फैला रहे हैं, because मुझे लगता है कि इतने दिग्गज लोग कभी कि-, ला-, अब इतने एक्सपीरियंस के बाद, 30-40 साल के एक्सपीरियंस के बाद कुछ ऐसा, ऐसी जगह नहीं जाएंगे जहाँ पे कुछ गड़बड़ हो या चीज़ें हों, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान दीजिएगा। तो कोई दिक-, इसलिए मैं कहता हूँ कि मतलब चीज़ें ठीक है, बिज़नेस को इम्प्रूव होने दीजिए, फिर बिज़नेस बोलेगा। श्री सतीश छेती जी, ये मेरा पर, लेकिन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, सिर्फ मेरा ओपिनियन है, आप लोग बिल्कुल अपनी रिसर्च ज़रूर कीजिएगा। श्री सतीश छेती जी जो आजकल अभी हाल फिलहाल में जो इसके साथ जुड़े हैं, president division chief Brightcom audio, और ये क्या है, वो को फाउंडर थे Koo data sciences and ML company Inveti insights, और वो किस, किसने एक्वायर किया, साइंट। साइंट बहुत बड़ा कंपनी है सॉफ्टवेयर सेक्टर में, अगर आप लोग सर्च कीजिएगा तो देखिए अभी साइंट के शेयर भी अच्छे खासे रेट में चल रहे होंगे, ठीक है। उसने इसको एक्वायर किया था।
He holds advance management and engineering degree है इनका और यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन से किया हुआ इन्होंने, Texas A and M university और उस्मानिया यूनिवर्सिटी इंडिया, यहाँ से इनकी एजुकेशन बैकग्राउंड ये वगैरह है, ठीक है। चलिए, मैनेजमेंट डिग्री वगैरह सारा कुछ, university of Michigan, Ross business school, ठीक है। तो बड़े बड़े नाम है, काफ़ी अच्छा खासा एजुकेशनल बैकग्राउंड के साथ। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए और कुछ Brightcom Group के बारे में, जो उसके बिजनेस के बारे में देखिए। देखिए अकॉर्डिंग टू ई मार्केटर, जो यूएस डिजिटल एड मार्केट है ना, उसका जो वर्थ है वो है 134 बिलियन डॉलर। जो, जो एड डिजिटल मार्केट है, एड टेक मार्केट है, उसका वर्थ यूएस का, ठीक है। तो ये कितना हुआ, अप्रॉक्सीमेटली 10 लाख करोड़, जो कि बहुत बड़ा अमाउंट होता है। और अब आगे देखिए, जो ग्लोबल एड टेक सॉफ्टवेयर है उसका वैल्यू यूएसडी 16.27 बिलियन डॉलर था 2018 के लिए, ठीक है। और projected to reach USD 29.85 billion और 2026 तक इतना ग्रोथ करेगा, और growing at a rate of 7.9%, ठीक है। 2019 से 2019 से 26 तक की ये बात हो रही है ग्लोबल एड टेक सॉफ्टवेयर, पूरे दुनिया की जहां बात हो रही है, ठीक है। लेकिन यहाँ एक इस बात को देखिए, डिजिटल एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री एक रिपोर्ट के अनुसार क्या है, जो रीच करेगा बाय ट्वेंटी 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 थ्री, दो हज़ार तेईस तक thirty five thousand eight hundred nine crore, और ये जो एक्सपेक्टेड सी ए जी आर है वो है 29.5%। ये 29.5% का जो सी ए जी आर फ्रेंड्स, आप ज़रा सी ए जी आर देख, देखिएगा, बड़ी बड़ी कंपनियों के सी ए जी आर देखिएगा, इवन आप टी सी एस की सी ए जी आर देखिए या किसी, वैसे टी सी एस का मैं नाम नहीं लूँगा, वो बहुत अच्छी कंपनी है, ठीक है। तो इनके बीच जो बड़ी कंपनी की सी ए जी आर अगर 20% से ऊपर सी ए जी आर है तो ये बहुत ग्रेट है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो इसका जो अभी ग्रोथ के लिए ये बात की जा रही है इंडिया का, इंडिया की टोटल डिजिटल एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री की, ठीक है। ये Brightcom Group की नहीं, पर इसको बहुत ज़्यादा है डिजिटल एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री। क्यों के लिए फ्रेंड्स देखिए, आजकल क्या है, सारी दुनिया कहाँ है, सारी दुनिया कहाँ है, मोबाइल में है, लैपटॉप में है, यहाँ पे है, सारी चीज़ें यहीं हो रही है। अब देखिए how edtech companies work, अब मैं आप लोग को ये किस तरीके से काम कर रही है ये बताते हैं, ठीक है। Ad edtech software performs helps brand and agency purchase advertising space, they also help publisher price and sell their ad space. With the help of edtech publisher can manage inventory monetization, keep track of all necessary assets, often within a single interface. अब देखिए, अब मैं यहाँ बताता हूँ कि किस तरीके से काम होता है। देखिए फ्रेंड्स, ये आपका लैपटॉप है या मोबाइल है, तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या होता है आपका, जैसे कोई वेबसाइट है, फेसबुक अगर आप देखते हैं तो वहाँ पे आपको साइड में ना थोड़ा सा ऐड आता हुआ दिखता है, या फिर कहीं और ऐड आता हुआ दिखता है। कोई और आप लोग वेबसाइट देख रहे होते हैं, अली बाबा देख रहे होते हैं या फिर और कोई वेबसाइट देख रहे होते हैं, कपड़ों की कोई वेबसाइट, तो वहाँ पे साइड में ऐड दिखाता है। तो ये जो ऐड स्पेस है ना, यहाँ पे एड स्पेस को ये ब्राइटकॉम इनसे लेता है और उसके बाद ये जो है जो पब्लिशर आते हैं वो ब्राइटकॉम के पास जाते हैं और ब्राइटकॉम उनको पे करता है और ब्राइटकॉम फिर फर्दर ये जो जो इनके क्लाइंट है फेसबुक वगैरह, इनको फिर फर्दर ब्राइटकॉम पे करता है, ठीक है। तो इसमें जो इनका जो खर्चा है, खर्चा है ना, जैसे खर्चा, जैसे फॉर एग्जांपल मैं बोलता हूँ, जैसे ऑटो सेक्टर की कंपनी के बारे में मैंने आप लोग कल पिछले वीडियो में बताया था, तो उसमें क्या मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट होता है, मेटल खरीदना पड़ता है, बिलेट्स खरीदने पड़ते हैं, ये सब चीज़ें। इसमें कुछ इस तरह की चीज़ें नहीं हैं, इसमें सॉफ्टवेयर है, इसमें बस इस तरह ऐड आते रहते हैं और वहाँ से अमाउंट जनरेशन होता है। और आजकल जिस तरह का जो चीज़ ऐड में है ना, जो चीज़ें ऐड में लोग देखते हैं और उसके बाद फिर प्रोडक्ट बिकता है, बिना ऐड में देखे प्रोडक्ट बिकना थोड़ा सा मुश्किल वाली बात है, ठीक है फ्रेंड्स। नहीं, बिना देखे भी ऐड में वैसे बिकते हैं, बट मोस्टली जो चीज़ें होती है बिज़नेस वो यहीं पे ही होता है। तो यहाँ देखिए किस तरीके से ऐड में चीज़ें, किस तरीके से कंप्यूटर में, मोबाइल में, लैपटॉप में यहाँ पे चीज़ें होती हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग, आप लोग को समझ में आ गया होगा किस तरह का बिजनेस है। एक बार फिर से मैं आप लोग को बता देता हूँ क्या होता है। जो आपका फेसबुक होता है या फिर अलीबाबा हो गया या फिर कोई भी वेबसाइट हो गया, उस वेबसाइट में जो स्पेस है, ऐड के स्पेस है, वो ब्राइटकॉम लेती है और फिर फर्दर वो ब्राइटकॉम के पास जो जिनको एडवर्टाइज देनी रहती है वो जाते हैं ब्राइटकॉम के पास और वो उनको ऐड देते हैं, ठीक है। और उसके बाद फिर वो यहाँ पे पब्लिश होती है। अब वो जो है वो डिसाइड करते हैं, वो, वो वही जो वो ब्राइटकॉम उनको बताती है आपको कितने ऐड चाहिए, कब चाहिए, कौन से टाइम में चाहिए, उसके हिसाब से वो लोग बताते हैं। और फिर जो उनका उनके लिए पूरा प्लान करती है कि किस तरीके से आप लोग का ऐड किस तरीके से आगे चल के कैसे आप लोग का बिजनेस आएगा, तो ये सब चीज़ें यहाँ पे ब्राइटकॉम बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट करती है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से बाकी भी, मतलब बाकी भी जितने भी एडटेक सेक्टर से रिलेटेड हैं वो लोग भी यही काम करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे बिजनेस होता है। तो आगे जो बिजनेस है फ्रेंड्स वो इसी का ही है, लैपटॉप का, मोबाइल का, सब चीज़ें पूरे टाइम इंटरनेट जिस तरीके से सुविधा हो गई आजकल, तो यहाँ पे इसीलिए two twenty nine point five percent C A G R वो इसीलिए कहा जा रहा है, ठीक है। अब देखिए the company is divided into three major divisions. जो ब्राइटकॉम का है उसमें है पहला जो है वो ad tech and digital marketing, उससे 83% का revenue आ रहा है, ठीक है। और उसमें क्या क्या इंक्लूड होता है, video advertising, display ads marketing, performance based. अब बहुत सारा अगर आप लोग देखेंगे तो बहुत सारा होर्डिंग्स अगर आप देखेंगे, अगर आप देखेंगे कहीं आप सड़क से जा रहे हैं तो आपको बड़े बड़े होर्डिंग्स दिखेंगे, तो उसमें वो उसको जैसे ब्राइट उसको किसी कंपनी ने ले लिया जो बीच के, और फिर वो बाकी जो पब्लिशर है उनको देती है, तो वहाँ से जब एड से जब revenue जनरेट होता है, तो इस तरह की बहुत सारे डिस्प्ले के लिए होता है। देखिए तो बहुत बार फिजिकल भी होता है, डिजिटल भी होता है, तो ये सब चीज़ें भी देखती हैं, ठीक है। फिर software services contributes seventeen percent, eighty three percent इसका एडटेक डिजिटल मार्केटिंग और seventeen percent software services, software solutions जो कंपनी क्लाइंट को प्रोवाइड करती है अराउंड डिजिटल मीडिया और अदर रिलेटेड ऑफरिंग्स। और जो तीसरा है वो है future technologies. The company's future technologies division consist primarily of live product और ये तो ये बेसिकली फ्यूचर टेक्नोलॉजीज जो है यहाँ पे आपको ये कंट्रीब्यूट्स कितना revenue को, क्योंकि ये आर रिसर्च एंड डेवलपमेंट है, ठीक है। तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में नॉर्मली revenue जल्दी नहीं देखते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये आर एन डी है थर्ड। चलिए और देखते हैं और क्या चीज़ें हैं। तो देखिए प्रोडक्ट प्रोफाइल है थ्रू वेरियस सब्सिडरीज, वो क्या है, वन टैग, कोरैग, वोलैम्प और ये सब ब्राइटकॉम प्रॉक्सी टूल्स, तो ये सब है इनका प्रोडक्ट प्रोफाइल जो इनकी कंपनी ओन करती है, जो सब्सिडरीज ओन करती है। अब देखिए इसके जो क्लाइंट्स हैं इंक्लूड ब्लू चिप क्लाइंट कौन कौन से, Airtel, British Airways, Coca Cola, Hyundai Motors, ICICI, जितने बड़े बड़े नाम हैं ये इनके क्लाइंट है, ठीक है। और ये कहाँ publish, publisher includes Facebook, LinkedIn, M S N, Twitter, Yahoo, तो ये सब है। तो यहाँ पे आके वो लोग अपना ऐड देते हैं, ये बड़ी बड़ी कंपनियाँ, ठीक है। तो वो बहुत ह्यूज यहाँ पे पोटेंशियल है एड, एड, एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री में, ठीक है। तो देखिए the new division, अब देखिए और भी चीज़ें बताई जा रही है, फोकस्ड ऑन डिजिटल और अब डिजिटल ऑडियो सतीश छेती जी हैं तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, digital audio is the second most popular activity, 204 million listeners होते हैं अभी, ठीक है, यूएस में, सिर्फ यूएस की बात हो रही है, और 4.2 बिलियन डॉलर का वहाँ पे मार्केट है जो कि बढ़ ही रहा है। तो देखिए यहाँ पे चीज़ें किस तरह से एक्सपेंड हो रही है, ब्राइटकॉम कितना फ्यूचरिस्टिक है फिलहाल, ठीक है। Brightcom has increase publisher strength from 10,000 publisher से इन्होंने दो साल के अंदर इंक्रीज किया कितना, 47,000, यहाँ 3-4 गुना हो गया है ऑलरेडी इनका पब्लिशर दो साल के अंदर ही, ठीक है। Bright multinational presence 25 subsidiaries के अक्रॉस है ग्लोब में, ग्लोब में कि 25 सब्सिडरीज हैं पूरे आपके वर्ल्ड में, ठीक है। और कंसोलिडेटेड टैक्स रेट जो है 27% का ऑलरेडी पे कर दिया है। The Israel subsidiaries O M S which contributes 39.24% जो है इसराइल की है, वहाँ इसराइल की जो सब्सिडरीज है ओ में ओ एम एस, ठीक है, वहाँ से इनकी कंट्रीब्यूट हो रहा है बिजनेस में टोटल। और वो ऑलरेडी जो ऑडिटेड है वो किससे है, अर्नस्ट एंड यंग, बहुत बड़ी कंपनी जो कि ऑडि, ये ऑडिट करती है इन सब कंपनी में काम कैसे चल रहा है, जिसके बारे में भी हाल फिलहाल में बताया गया था कि इसराइल की ये जो सब्सिडरीज है वहाँ की भी इतनी बढ़िया ऑडिट है कि कोई छोटी छोटी चीज़ भी नहीं निकल सकती। तो इन लोगों ने ऑलरेडी ऑडिट करवाया हुआ है इन सब चीज़ों का। Brightcom inform that their working capital intensive as their clients the ad agency pay. देखिए अब ये यहाँ पे बता रहे हैं कि जो वर्किंग कैपिटल है उसमें जो उनके क्लाइंट है वो फोर टू सिक्स मंथ्स में देते हैं, लेकिन जो पब्लिशर है वो उनको इमीडिएटली पे करते हैं। फेसबुक, गूगल, अमेजॉन, अलीबाबा, देखिए गूगल इतनी बड़े बड़े पब्लिशर हैं, इनको जल्दी पे करते हैं। और ये इनको हालांकि यहाँ पे जो ट्रेड रिसीवेबल्स है इसमें थोड़ा टाइम लगता है, उनको थोड़ा डिले पेमेंट होता है, बट फिर भी चीज़ें यहाँ बिजनेस बहुत बड़ा है, ठीक है। ब्राइटकॉम हैज़ फॉरेन इंस्टीट्यूशनल, अब देखिए यहाँ पे बता रहे हैं कि eleven point five five percent F P Is already आ चुकी है। अभी क्या है डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड्स हैं उनको थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि एवेल्यूशन में उनका जो प्रोसेस है उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, इसीलिए नहीं तो जब देखिए जहाँ जहाँ डी आईज आने लगी वहाँ स्टॉक रॉकेट बन जाएगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, इसीलिए अभी बहुत बढ़िया यहाँ पे खेल आप लोगों को चलता हुआ दिखेगा कि मतलब यहाँ देखिए स्मॉल इन्वेस्टर्स को किस तरीके से देखिए जो सात लाख चार लाख ये सब बहुत स्मॉल इन्वेस्टर्स हैं, ये देखिए सैंतालीस लाख, तो जिनको धीरे धीरे एग्जिट कराया जा रहा है। जो बड़ी प्रॉफिट है वो दो सौ रुपये के लेवल में इन लोगों ने बुक किया होगा और यहाँ देखिए सात लाख चार लाख अभी जो सौ रुपये के रेट में आ गए, यहाँ ये चीज़ें हो रही हैं। तो फ्रेंड्स ये जो चीज़ें हो रही हैं ना, अभी जो स्टॉक प्राइस आ रहा है अभी यहाँ देखिए जल्द मुझे लगता है अभी जो इन्होंने बोनस शेयर इशू करने की बात की, अभी जल्दी फिर से रेट एक अच्छा दिख जाएगा, ऐसा मेरा ओपिनियन है। बाकी बिल्कुल आप अपने फाइनेंशियल एडवाइस सलाह लीजिएगा। यहाँ मुझे लगता है स्मॉल इन्वेस्टर्स को एग्जिट कराया जा रहा है। देखिए कितनी कम क्वांटिटी ट्रेड हो रही है। पहले देखिए बीच में कितने साठ लाख सत्तर लाख ट्रेड हो रहा था, कब? जब ये स्टॉक प्राइस कितना था, ये जब दो सौ रुपये के रेट पे था, तो वहाँ पे क्या हुआ, वहाँ पे बहुत तगड़ी प्रॉफिट बुकिंग हुई है, ठीक है। तो अभी अगर आप लोगों ने 200 पे नहीं है इसको अगर एग्जिट किया तो अभी का तो मुझे कोई लॉजिक नहीं लगता, बिल्कुल टाइम दीजिए, आगे फ्यूचर ब्राइट है, जिस तरीके कंपनी है, मुझे लगता है चार चार पाँच साल का अगर आपका टारगेट है तो बहुत अच्छे रेट में ट्रेड करता हुआ दिख सकता है। मुझे लगता है अगले दो साल में ही आप लोग को बहुत अच्छे रेट में ट्रेड करता हुआ दिख सकता है। अभी बस थोड़ा सा operator का गेम प्ले चलेगा, because बहुत से स्मॉल इन्वेस्टर्स ने अपने स्टॉक दे दिए हैं ऑपरेटर्स को, तो ऑपरेटर्स अब उससे अपना मनमाना करेंगे। जब हाई रेट में जाएंगे तो वहाँ वो एग्जिट करे, करेंगे, अगर ये दो सौ तीन सौ के रेट में जाएगा तो वहाँ वो एग्जिट करेंगे, नीचे ला के फिर वो फिर वहाँ फिर बाई शुरू कर देंगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, तो लॉन्ग टर्म का टारगेट रखिए। और जो क्या चीज़ें हो रही वो मैंने पिछले वीडियो में आप लोग को बताया ही था कि किस तरह की चीज़ें हो रही हैं, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स तो ये था मेरा व्यू Brightcom Group के बारे में। अगर आप लोग को मेरी बातें अच्छी लगी, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह से स्टॉक्स की इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को रेगुलरली प्रोवाइड करता रहूँ। Thank you so much for watching this video, thank you so much.